So guys, अगर आप अपना aim improve करना चाहते हैं तो इस वीडियो को आप पूरी देख लेजिए आपका बिल्कुल 101% आपका aim improve हो जाएगा और आपके सभी doubts aim को लेकर clear हो जाएगे So guys, अगर आप अपना aim improve करना चाहते हैं guys तो सबसे पहले आपको जादा से जादा games खेलने होगे Shooting games खेलने होगे आपको intense fight लेनी होगी और आपको different games खेलने होगे क्योंकि guys, अगर आप लोग PUBG खेलते हैं और आपका aim improve होगा 100% aim improve होगा PUBG से लेकिन guys, अगर आप अपना aim improve जल्दी करना चाहते हैं तो आपको different games खेलने पड़ेंगे और क्योंकि guys, PUBG जब हम खेलते हैं तो 10 minutes लूट करने में वेस्ट हो जाते हैं और फिर guys हमें fight 15 minutes बाद 20 minutes बाद लेनी पड़ती है fight कई बारी बहुत time लग जाता है guys और फिर अगर fight लेते हैं तो मरने का डर रहता है कि rank गड़ जाएगा, rank push कर रहे है और guys इस वीडियो में मैं आपको एक useful app के बारे में बताऊंगा जिसको आप use करके आपका aim improve कर सकते हो और बहतरीन तरीके से कर सकते हो पहले guys एक point और रहता है कि आपको अपनी जो sensitivity होती है वो सबी games जो आप खेलते हो shooting की जा FPPF कोई भी games खेलते हो FPS वाली shooting games तो आपको अपनी सारी games का जो sensitivity होगी वो same रखनी होगी और इस app की भी आपको जो aim की sensitivity होगी same रखनी होगी guys आप अपनी एक sensitivity रखो हर एक game में तो उसके साथ खेलो guys यह नहीं कि इस game में तुमारी अलग sensitivity और इस game में अलग इस app का नाम guys aim master है जब आप इस app को open करोगे तो इससे setup करना बहुत easy है इसमें दो mode है एक reaction time mode है जो speed mode है और दूसरा track mode है जो speed होती है guys उसमें आपका reaction time बढ़ेगा जैसे आप एक सप्रे में दो दो enemy को मार सकते हो तो उस time आपकी speed काम आती है और जो अपना tracking होता है वो होता है guys आप moving target को मार सकते हो तो यह आपको इसमें इसका improve करने में आपकी help करेगा और दूसरा guys जो अपना speed है वो अपना reaction time को increase करेगा उससे आप अपने enemy को जल्दी से जल्दी मार सकते हो कई बारी हमें एक सप्रे में दो enemy को knock करना होता है तो वहाँ पर अपनी speed और reaction time काम आता है तो guys इससे आपको आप practice करो बहुत ही बड़ी है यह app अगर आप इसको खेलने से पहले पांच मिनट या दस मिनट खेल लो guys उससे आपकी game पर बहुत ही बड़ी आसर पड़ेगा आ guys इसमें जो आपके minimum score आपको achieve करने हैं जो करने ही करने है וru guys 120 score तो आपको करने है reaction time में अपना speed में और 60 points guys minimum आपको achieve करने है track mode में तो guys यह आपको achieve करने है अगर आप इतने achieve नहीं कर सकते तो guys आपको बहुत ज्यादा practice की जरूरत है और अगर आप इतने एचीव कर लेते ह जितनी आप करोगे उतना आपका इम ज्यादा इंप्रूव होगा जितनी आप गेम्स कहलोगे इंटेंस फाइड लो गाइस आर्केड मोड खेलो पबजी में और गाइस ट्रेनिंग मोड जो बना है और भाई कई भाई तो मेरे ट्रेनिंग मोड में जाते हैं जिस दिन की पबजी इंस्टॉल किया गाइस training mode हमारी practice के लिए ही बना है pub g में उसमें आप practice करो guyz अगर आप जितनी practice करोगे आप उतने best बनोगे गाईज अगर आप दिन में 3-4 गंटे pub g खेलते हो गाईज अगर आप उसमें से 10 मिनट एक practice में लगाऊगे तो आपका aim जल्दी से जल्दी improve होगा PUBG में guys आपका aim improve होगा अगर आप खेलोगे तो बहुत ही slow होगा guys आपको different games खेलने पड़ेंगे उसके लिए उसके लिए ये app best है guys आप इसको practice करो और आप खुद कोगे कि आपका aim बिल्कुल जादा improve हो जाएगा और guys जो मेरे भाई PC पे खेलते हैं उनके लिए next वीडियो आएगी कि PC में अपना aim कैसे improve करें जो mouse के साथ खेलते हैं ये सिर्फ mobile वालों के लिए वीडियो थी तो इसलिए guys मिलते हैं अगली वीडियो में उमीद है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो लाइक करना मत भूलेगा अगर आपको ये वीडियो नहीं अच्छा लगा तो आप डिसलाइक कर सकते हो थैंक्यू guys